जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra सीरीज में आज हम श्वसन तंत्र और परिसंचरण तंत्र के बारे में बताएंगे और बताएंगे कि bpsc droga and other competition में ये टॉपिक कितना महत्वपूर्ण है। यदि आज के टॉपिक पे के बारे में बताएं तो आज का टॉपिक एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्यों है इसके बारे में हम जस्ट आगे बताएंगे। इससे पहले आप हमारी प्लान को समझिए। आपको पहला वीडियो गाइड वीडियो प्रोवाइड करवाते हैं। गाइड वीडियो के माध्यम से आप ये समझ पाते हैं कि क्वेश्चन बैंक और सिलेबस से आपको क्या पढ़ना चाहिए। फिर एक वीडियो हम सेकेंड वीडियो देते हैं, वो test video, topic wise test देने की वजह से आपके हर छोटे छोटे कमी को आप सुधार पाने में सक्षम हो पाते हैं। और लास्ट वीडियो जो देते हैं वो एक्सप्लेनेशन वीडियो, यदि इतना पढ़ने के बाद भी आपकी कहीं ना कहीं कमी रह गया है, यदि आप चाहते हैं कहीं ट्यूशन क्लास में जाके पढ़े तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए, काफ़ी सेटिस्फेक्शन मिलने वाला है और आपको वो एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो इसीलिए आप क्या करते रहिए, ये जो brahmastra सीरीज है आप पूरी तरीक़ा से देखिए। यदि आप पूरा देखते हैं तो आपका रिजल्ट रुकने वाला नहीं है और केवल ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा, मात्र चार महीना में, चार महीना का टारगेट क्लास आप पकड़िए, क्योंकि वैसे भी एक महीना से ज़्यादा हो गया तो आप लोग लेट हो रहे हैं, जल्दी जल्दी कीजिए। और अभी तक यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऑल का बटन दबाइए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ में अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कीजिए। सबसे पहले हम क्या बोले, ये टॉपिक इतना महत्वपूर्ण क्यों है। इसमें जो हम पढ़ेंगे श्वसन तंत्र और परिसंचरण तंत्र। श्वसन तंत्र मतलब हो गया फेफड़ा से रिलेटेड, मतलब सांस लेते हैं तो सांस फेफड़ा से रिलेटेड, और परिसंचरण तंत्र मतलब हो गया ब्लड। तो ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है? ये महत्वपूर्ण होने की वजह यही है कि कोविड महामारी में सबसे ज़्यादा क्या इफेक्टेड करता है, फेफड़ा, और फेफड़ा के माध्यम से किस में चले जाता है, ब्लड में। और इसीलिए इसमें जो होता है blood therapy, plasma therapy, therapy के माध्यम से क्या किया जाता है, इसका इलाज किया जाता है। तो कहीं ना कहीं ब्लड और फेफड़ा दोनों काफ़ी महत्वपूर्ण है, वैश्विक महामारी घटना को देखते हुए काफ़ी महत्वपूर्ण है। देर न करते हुए टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले श्वसन तंत्र। श्वसन तंत्र में देखिए सीधा सा बात है, कोई कठिन सा नहीं, ये टफ हमको टफ नहीं बनाना है, आसान सा तरीका बनाना है। पहला देखिए, सांस कहाँ से लेते हैं हम लोग, नाक से लेते हैं। नाक से, नाक का जो छिद्र होता है उसे नासा छिद्र कहते हैं। नासा छिद्र में बाल होते हैं। आप गौर से अपने नाक में देखिए, नाक में क्या होता है, बाल होता है। वो क्या करता है, वायु में जो पॉल्यूशन होता है, मतलब धूल कण होता है, उसको अंदर नहीं जाने देता है। इसके जस्ट ऊपर ये वाला जो भाग है, ये भाग क्या होता है, नासा कपाट होता है। नासा कपाट में चिपचिपा द्रव होता है और ये द्रव आपको कोई भी पदार्थ का सुगंध लेने में पता चलता है, कोई अच्छा चीज़ है या खराब चीज़ है, उसका जो आपको गंध पता चलता है। जैसे नाक से सूंघ के पता चलता है ना, बड़ा फूल सुगंधित है, कहीं खराब जगह से आह बड़ा खराब एरिया है, बड़ा गंदा, बड़ा बदबू देता है, करते हो ना। ये ये सेंट कहाँ से होता है, नासा कपाट से। फिर इसे देखें तो ग्रास नली, हम आपको पाचन चैप्टर जो बताए थे उसमें बताए थे ना ग्रास नली। ग्रास नली क्या होता है, भोजन को भी जाने का एक ही रास्ता है और श्वसन सांस भी जाने का वही रास्ता है, दोनों का एक ही रास्ता है। इसके बाद जो होता है, जब यहाँ ग्रास नली जहाँ खत्म होता है वही होता है स्वर तंत्र। अब वहाँ स्वर तंत्र होता है तो स्वर तंत्र में क्या होता है, आपको आप जो बोल रहे हैं, जैसे हम बोल रहे हैं तो मेरा आवाज़ कैसा बनेगा, हम आपको किस प्रकार से आवाज़ का मधुरता या आवाज़ का कड़वापन वो स्वर तंत्र में बनता है। स्वर तंत्र के बाद होता है फेफड़ा। फेफड़ा शरीर के दोनों भाग में होता है, लेफ्ट में भी होता है, राइट में भी होता है, मतलब बायां में भी होता है। बायां में फेफड़ा का जो भाग होता है वो छोटा होता है, दायां में होता है वो होता है वो बड़ा होता है। और क्यों होता है ये बता देते हैं, क्योंकि हम जब आपको पाचन तंत्र पढ़ा रहे थे तो उसमें देखे थे कि आमाशय बाएं साइड में था, आमाशय इतना भाग ले रहा है तो क्या करेगा, श्वास वाला तो भाग तो छोटा करना पड़ेगा ना, क्योंकि एडजस्ट तो पूरा फिनिशिंग बॉडी बनाना है। प्रकृति ने हमारे जो बॉडी को बनाया बहुत सोच समझ के बनाया, उससे बड़ा साइंटिस्ट तो हमको नहीं लगता है कि कोई साइंटिस्ट अभी तक पैदा हुआ। हम लोग तो उसी में रिसर्च कर रहे हैं, उसी का कुछ कुछ पार्ट में। सबसे पहले यहाँ फेफड़ा तक चले गए तो अब ये समझ लीजिए कि जब हम सांस लेते हैं तीस परसेंट ऑक्सीजन होता है और इसके अलावा कुछ कुछ कार्बन डाइऑक्साइड या अन्य गैस होता है, समथिंग समथिंग होता है। तो जब हम सांस इक्कीस परसेंट उसमें वायु सांस में तो ऐसा थोड़ी है कि हम केवल ऑक्सीजन लेंगे बाकी सांस नहीं लेंगे, सब कुछ हम लोग लेते हैं। तो उसमें से केवल ऑक्सीजन को क्या कर, ऑक्सीजन का चार परसेंट हम लोग यूज यूटिलाइज कर पाते हैं, ले लेते हैं और उसको कार्बन डाइऑक्साइड में ट्रांसफ़र करके, मतलब इक्कीस परसेंट जो ऑक्सीजन लिए उसको क्या करेंगे, सत्रह परसेंट ऑक्सीजन क्या करेंगे, बाहर कर देते हैं। तो समझ गए, तो मतलब ये श्वसन का ट्रांसप्लांट होता है, मतलब श्वसन लिए और छोड़े, तो ये तो समझ गए। अब सबसे पहले फेफड़ा क्या करता है, वो जो ऑक्सीजन लेता है वो ऑक्सीजन को क्या करता है, हीमोग्लोबिन में भेज देता है। और हीमोग्लोबिन शरीर के हर भाग में, क्योंकि ब्लड का जो वो नस है वो हर भाग में है, आपके हर भाग में, वो क्या करता है, हर भाग के कोशिका के पास, एक एक कोशिका के पास वो क्या करता है, ऑक्सीजन पहुंचा देता है। और वहाँ कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया बताए थे कोशिका चैप्टर में, माइटोकॉन्ड्रिया और कोशिका द्रव होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन का क्रिया होता है, उसे ऑक्सी शोषण कहते हैं। और कोशिका द्रव में जो शोषण होता है अनॉक्सी शोषण। यदि आप अचानक कोई हार्ड वर्क काम करते हैं तो हार्ड वर्क काम करने की वजह से आपको देखिएगा कि आपको बॉडी में पेन हो जाता है, मतलब दर्द होता है। जिस बात जैसे कि आज बहुत भारी भरकम सामान उठाए तो आज कंधा में दर्द है, बहुत ज़्यादा चल लिए तो पैर में दर्द है, तो वो दर्द जो आता है वो अनॉक्सी क्रिया जाके जरूरत होगा तो क्या करेगा होगा, अनॉक्सी क्रिया भी प्रारंभ हो जाएगा। कोशिका द्रव में भी क्रिया प्रारंभ होने की वजह से वो लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है और जिसके वजह से बॉडी में पेन आता है। श्वसन तो समझ गए कि यही सबसे आपको क्या करना है, डिटेल पूर्वक पढ़ना है, उसको विस्तार पूर्वक हम थोड़ा आपको इंट्रो दे दिए। अब परिसंचरण तंत्र देख लीजिए। परिसंचरण तंत्र का यदि प्रकार देखें तो परिसंचरण तंत्र तीन प्रकार के होता है, एक होता है ओपन, एक होता है क्लोज और एक होता है मिक्स। अब समझिए कि ब्लड, ब्लड जो होता है क्या होता है, हृदय में हार्ट बीट में धड़कते रहता है। हार्ट बीट से एक बात याद आ रहा है कि आजकल के ज़माने में जो चल रहा है, आजकल का जो फैशन चल रहा है, हर लड़का लड़की चाहता है कि हम प्यार करें, प्यार भी करता है, दोनों में ब्रेकअप हो गया ना तो कहता है मेरा दिल टूट गया। भाई हार्ट बीट कभी टूटता है क्या? यदि हार्ट बीट जिस दिन टूट गया ना, जैसे हार्ट बीट जिस दिन काम करना बंद कर दिया, इंसान खत्म। बताइए, प्यार कर लिया ये दोनों, अब बदनाम कर दिया हृदय को। हृदय जब आप जब जन्म लिए तब से यदि धड़कना शुरू करता है, जिस दिन आप मरते हैं उसी दिन बंद होता है। जिस दिन हार्ट बीट बंद हो जाएगा बॉडी ठंडा पड़ जाएगा। इसीलिए आदमी जो मरता है तो मरने वाला आदमी का बॉडी ठंडा हो जाता है, क्योंकि हार्ट बीट उसका काम करना बंद हो जाता है। हार्ट बीट बंद करने की वजह से ब्लड सर्कुलेशन बंद हो जाता है। ब्लड क्या करता है, शरीर के टेम्परेचर को नियंत्रित करता है। अब समझ लीजिए हार्ट क्या करेगा, हार्ट तो धड़क रहा है तो अब ब्लड कैसे पहुंचाता है। सबसे पहले क्या करता है, हार्ट ब्लड को महाधमनी में भेजता है। महाधमनी में, महाधमनी क्या करता है, धमनी के पास भेजता है। धमनी क्या करता है, छोटी धमनी है, छोटी धमनी पे फिर किसके पास भेजता है, कोशिका के पास। फिर कोशिका जो अपना यूटिलाइज करने का हुआ यूटिलाइज किया, फिर कोशिका क्या किया, छोटी शिरा के पास भेजता है, फिर शिरा के पास भेजता है, शिरा महाशिरा के पास भेजता है और महाशिरा फिर हृदय के पास भेज जाता है। मतलब शुद्ध ब्लड ऐसे महाधमनी, धमनी, छोटी धमनी के साथ कोशिका के पास पहुंचता है। फिर कोशिका से फिर अशुद्ध जो ब्लड होता है उसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड मिल जाते हैं तो वो अशुद्ध हो जाते हैं। तो अशुद्ध ब्लड क्या होते हैं, फिर शिरा के माध्यम से चले जाते हैं। अब यदि हृदय देखें तो हृदय का देखिए, हृदय का दो भाग होता है, मतलब हृदय का दो भाग, एक होता है ऊपरी भाग और निचली भाग। ऊपरी भाग को अलिंद कहते हैं, निचली भाग को निलय कहते हैं। नाम से ही स्पष्ट है अलिंद। अलिंद से क्या होता है, आपको अलिंद से हमेशा ब्लड आता है, मतलब अशुद्ध ब्लड जो होते हैं वो क्या होता है, अलिंद से आता है और निलय से ब्लड जाता है। समझ गए। अब क्या होता है, अलिंद का भी दो भाग, लेफ्ट राइट।
फिर निलय का भी दो भाग, लेफ्ट और राइट। तो यहाँ ब्लड का चर्चा हुआ तो अब थोड़ा ब्लड भी देख लेते हैं। ब्लड में होता है प्लाज्मा और रुधिराणु। प्लाज्मा का जो भाग होता है वो पचपन से साठ परसेंट और रुधिराणु चालीस से पैंतालीस परसेंट होता है। अब रुधिराणु का भाग होता है और प्लाज्मा का भी भाग होता है, तो वो भाग पढ़ लीजिए। जैसे रुधिराणु का भाग जो होता है डब्ल्यू बी सी, आर बी सी और प्लेटलेट्स, ये सब भाग होता है। तो आप ये सब भाग पढ़िए और इसका यूटिलाइज पढ़िए, उपयोग पढ़िए कि कहाँ कहाँ इसका उपयोग किया जाता है। कोरोना महामारी में आप देखें कि प्लाज्मा थेरेपी काफ़ी महत्व महत्वपूर्ण हो गए थे प्लाज्मा। इसके साथ ही ब्लड भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, W B C, R B C, platelets, हर का उपयोग है, तो आप उसका उपयोग पढ़िए। इसके साथ ही आप ब्लड ग्रुप भी पढ़िए। ब्लड ग्रुप कितने प्रकार के होते हैं? ब्लड ग्रुप चार प्रकार के होते हैं, ए, बी, ए बी और ओ, ये चार ग्रुप होता है। इसमें प्लस माइनस निगेटिव और पॉजिटिव दोनों होता है। तो ये करके आप उसका उपयोग पढ़िए। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से जो पूछता है उपयोग से पूछता है। यदि ये देखें तो ये एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ से एक से दो मार्क आने की संभावना है। तो इसीलिए टॉपिक को आप बहुत गहनतापूर्वक पढ़े, जिससे कि आपको एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़।